हे एवरीवन, मैं Vartika स्वागत करती हूँ अपने चैनल पे। I hope आप सब अच्छे होंगे। तो ये DSSSB जो PRT की सीरीज चल रही है nios summary की, उसकी आज नेक्स्ट वीडियो है जिसमें हम लोग यूनिट 4 कवर करेंगे और आज ब्लॉक 1 पूरी तरीके से ख़त्म हो जाएगा। ठीक है, तो आज हम लोग जल्दी से ख़त्म करते हैं इस ब्लॉक को एंड then next block पे आएंगे हम लोग। उससे पहले बस इतनी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो को शेयर कर दीजिएगा क्योंकि मेहनत लगती है और कुछ भी आपसे मैं कोई भी, अ, पेड नहीं है, ये नोट्स आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल रहे हैं, तो एक इतनी सी रिक्वेस्ट तो कर ही सकती हूँ कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। ठीक है, और इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे क्या क्या, तो वीडियो सुन लीजिएगा क्योंकि यहाँ पे हम एक्स्ट्रा फैक्ट भी बता देते हैं, वो ज़रूरी होते हैं। कुछ एक ट्रिक्स भी बता देती हूँ जो आपको हेल्पफुल रहेंगी याद रखने में। इसमें हम लोग NCERT पढ़ेंगे, SCERT पढ़ेंगे, CMAT पढ़ेंगे, कई सारे इंस्टीट्यूट की स्थापना वर्ष जानेंगे, BRC, CRC, ये सारे इंपॉर्टेंट जो इंस्टीट्यूशन हैं उनके बारे में हम लोग जानेंगे। ठीक है, तो इस चैप्टर का नाम ही है organisation structure for UEE, यानी कि यूनिवर्सलाइजेशन एलिमेंट्री एजुकेशन। ठीक है, तो यहाँ पे, अ, ये आपको बादल जैसा दिख रहा है ना, <laughs> इसको मैंने जानबूझ के ऐसे बनाया है बादल। अ, एक्चुअली इसे यहाँ लिखा क्या हुआ है, organisation structure for elementary education at various level, यानी कि प्रारंभिक शिक्षा के जो संगठन है अलग-अलग लेवल पे उनको, उनके बारे में हम पढ़ेंगे। तो अच्छा हुआ क्या यहाँ पे कि एजुकेशन के लेवल को, क्वालिटी ऑफ एजुकेशन को इम्प्रूव करने के लिए ये जो, अ, इंस्टीट्यूशन इनका डिसेंट्रस-, डिसेंट्रलाइजेशन किया गया, मतलब विकेंद्रीकरण किया गया। विकेंद्रीकरण मतलब नेशनल लेवल पे अलग बने, स्टेट लेवल पे अलग बने, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे अलग बने। तो उन्हीं के बारे में हम यहाँ जानेंगे। यहाँ एक छोटा सा एक डायग्राम आपको दिख रहा है। नेशनल लेवल पे कौन है, NCERT है। स्टेट लेवल पे आपको दो संस्थाएं दिखेंगी, SCERT और CMAT। अब आता है डिस्ट्रिक्ट लेवल पे, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे कौन है, डाइट है। ठीक है, डाइट है। BRC block level पे है, CRC cluster level पे है। ब्लॉक और क्लस्टर क्या होते हैं ये अभी आगे जाके हम लोग समझेंगे। ये यहाँ पे एरो रहेगा और ये आपस में आपको इतने सारे एरो दिख रहे हैं ना, ये इधर से गया हुआ है, ये उधर से गया हुआ है, तो आपस में ये इंटरकनेक्टेड होते हैं। ठीक है, मतलब आपस में जुड़े होते हैं ए, एक लेवल पे, दूसरे लेवल पे, तीसरे लेवल पे, इस तरीके से। तो ये आपस में, इसीलिए मैंने यहाँ पे एरो दिखाया हुआ है। अब यहाँ पे कुछ एक इंस्टीट्यूशन जा, जानेंगे कि NCERT से पहले कई सारे इंस्टीट्यूशन बनाए गए थे और फिर बाद में उनको मर्ज करके NCERT बनाया गया, तो उन इंस्टीट्यूशन के बारे में जानेंगे और थोड़ा सा ट्रिक से याद करने की कोशिश करेंगे। तो देखिए यहाँ पे जो, अ, स्थापना वर्ष दे रखी है, देखिए 1954 के दो हैं, 1956 के दो हैं एंड then 1959 के दो हैं। तो हम सबसे पहले जानते हैं 1954 वाले। तो 54 वाले में ऐसे याद रखिएगा कि टेक्स्ट बुक और वोकेशनल गाइडेंस, ये कुछ आप वर्ड्स ले सकते हैं कि टेक्स्ट बुक रिसर्च वाला, अच्छा रिसर्च करनी है, टेक्स्ट बुक के ऊपर रिसर्च करनी है तो आपको गाइडेंस चाहिए ना, तो ये दोनों आपके 1954 में आ गए। फिर बेसिक एजुकेशन क्या होती है, हमारी फाउंडेशन होती है। ठीक है, तो बेसिक एजुकेशन और फाउंडेशन, ये जो वर्ड हुए हैं ये आपके ट्रिक बन गए फॉर 1956 के लिए। Then आता है सेकेंडरी एजुकेशन। तो अब यहाँ मैंने, मैं समझा देती हूँ कि All India Council for Secondary Education, ये जो इंस्टीट्यूट था इसी को ही, इसी का नाम बदल के किया गया था Directorates of Extension Programme for Secondary Education. ठीक है, तो ये दोनों चीज़ है सेम ही, लेकिन उनका बस नाम बदला गया है, बाद में ये कर दिया गया। और उसके बाद में ये कब आया था, 1959 में आया था। एंड then 1959 में एक और इंस्टीट्यूट बना है ऑडियो विजुअल एजुकेशन, तो इसको हम लोग ऐसे समझते हैं कि 1959 में दो इंस्टीट्यूट, एक, एक सेकेंडरी एजुकेशन वाला है, एक ऑडियो विजुअल एजुकेशन वाला है। तो secondary education and audio visual education 1959। Quick revise करते हैं। Text book and vocational guidance 1954, basic education foundation 1956, secondary education and visual वाला तो कब हो जाएगा 1959 में। क्लियर। अब हम पढ़ते हैं NCERT, the father of all all institution, ठीक है, कह सकते हो आप। NCERT national council for education research and training, full form हो गया। कब स्थापना हुई है? 1 सितंबर 1961 में हुई है, दिल्ली में इसकी स्थापना हुई थी। अब एक चीज़ मैं आपसे क्वेश्चन करती हूँ, थोड़ा सा सर्च कर लीजिएगा क्योंकि सर्च करने से आपकी नॉलेज ही बढ़ेगी। तो इसके एनसीईआरटी के आपको पता है तो बिल्कुल कमेंट करिए, अदरवाइज सर्च करके करिएगा कि इसके महानिदेशक अभी प्रेजेंट टाइम में कौन है, ठीक है, डायरेक्टर जनरल कौन है इस टाइम पे। NCERT has a general body. अब यहाँ मैंने बताया कि एनसीईआरटी कैसे काम करती है। एनसीईआरटी में एक जनरल बॉडी होती है जिसे महासभा कहते हैं। इसमें सभी स्टेट या यूटी के जो शिक्षा मंत्री होते हैं, देखिए एक सेंट्रल लेवल पे आपके मिनिस्टर होते हैं, एजुकेशन मिनिस्टर होते हैं, और एक स्टेट लेवल पे मिनिस्टर्स होते हैं। तो ये यहाँ पे बताया गया है कि यहाँ पे जो स्टेट और यूटी के जो मिनिस्टर हैं, एजुकेशन मिनिस्टर हैं, वो इसके सदस्य होते हैं। शिक्षाविद यानी कि जो फेमस जो शिक्षा शास्त्री होते हैं वो इनके सदस्य होते हैं, मतलब एजुकेशनिस्ट जो जिनको कहते हैं इंग्लिश में, अध्यापक टीचर होते हैं, ये सारे इनके सदस्य होते हैं। लेकिन अब यहाँ पे इनके पॉइंट्स मैंने और समझाए हुए हैं यहाँ पे कि इसमें एग्जीक्यूटिव कमेटी जो होती है, एग्जीक्यूटिव कमेटी जो मेन गवर्निंग बॉडी होती है, तो एनसीईआरटी की जो मेन गवर्निंग बॉडी होती है वो एग्जीक्यूटिव कार्यकारिणी समिति बोलते हैं इसको हिंदी में, इसके भी सभी सदस्य इसके अध्यक्ष होते हैं। अच्छा, ये जो मैंने शिक्षाविद बताया ना, इस शिक्षाविद में वो सारे भी आ जाएंगे, जैसे आपके यूजीसी हो गया, यूजीसी के जो हेड होते हैं, सीबीएसई के जो हेड होते हैं, ठीक है, डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ के जो वाइस चांसलर होते हैं, वो सारे इसमें आ जाते हैं महासभा में, ठीक है। तो यहाँ पे अब ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको अच्छे से याद रखिएगा कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया द्वारा जो नॉमिनेट किए जाते हैं सदस्य, उनकी मैक्सिमम संख्या छः हो सकती है। इसी महासभा की बात की जा रही है, इस महासभा में मैक्सिमम छः सदस्य नॉमिनेट किए जाते हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के, ठीक है, जिसमें से कम से कम चार अध्यापक होना ज़रूरी है। मतलब इन छः में मिनिमम, ठीक है, चार के नीचे आ, कम अध्यापक नहीं चलेगा, चार अध्यापक तो चाहिए चाहिए, चार अध्यापक होना ज़रूरी होता है, ठीक है। अब ये जो गवर जो जनरल बॉडी मैंने बताई थी महासभा, इसके जो प्रेसिडेंट होते हैं ये कौन होते हैं? ये मिनिस्टर ऑफ एजुकेशन होते हैं जो कि सेंट्रल लेवल पे हैं। तो ये भी जल्दी से कमेंट करके बताइए कि अभी प्रेजेंट टाइम में कौन है हमारे शिक्षा मंत्री, ठीक है, ये इसके प्रेसिडेंट होते हैं। एनसीईआरटी का सचिव जो होता है वो इसका संयोजक होता है। तो एनसीईआरटी का जो सेक्रेटरी होते हैं वो इसके मतलब इनको इसको अगर मीटिंग वगैरह होती है उसको बुलाने का काम वो सेक्रेटरी देखते हैं, ठीक है। मेन कमेटी की हेल्प के लिए, जो मेन कमेटी थी एग्जीक्यूटिव कमेटी, उसकी हेल्प के लिए तीन सब कमेटी बनाई जाती हैं और उसके जो चेयरमैन होते हैं उनको डायरेक्टर कहा जाता है, ठीक है। तो यहाँ सारे आपके पॉइंट क्लियर हो गए। अब होता क्या है, एनसीईआरटी की हेल्प के लिए बहुत सारी, क्योंकि एनसीईआरटी भाई एक संस्था है तो कितना काम कर लेगी, तो बहुत सारी छोटी-छोटी उसने बॉडीज़ बना दी हैं जिनका काम होता है डिफरेंट डिफरेंट काम करना होता है और फिर अब बाद में एनसीईआरटी को अपनी रिपोर्ट देनी होती है। तो यहाँ पे देखते हैं क्या क्या है। N I E, N I E का फुल फॉर्म है नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ एजुकेशन, ठीक है। अब हिंदी में याद करेंगे तो दिक्कत होगी, मैं यही कहूँगी कि इंग्लिश में याद रखिएगा, आपके दो काम हो जाएंगे, एक तो फुल फॉर्म वाला और एक तो आपका पता ही चल जाएगा कहाँ पे है वो। तो एन आई ई कहाँ पे है, न्यू दिल्ली में है। फिर इसी तरह C I E T, central institute of education technology, new Delhi में है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, थोड़ा सा जो डिफरेंट होता है ना वहाँ से क्वेश्चन ज़्यादा फंसने के चांसेस होते हैं। तो इसका फुल फॉर्म है Pandit Sundarlal Sharma central institute institute of vocational education, ठीक है। व्यावसायिक शिक्षा से संबंधित है ये इंस्टीट्यूट। कहाँ पे है, भोपाल में। भोपाल कहाँ पे है, एमपी में है, ठीक है। R I R I regional institute of education, तो जो एनसीईआरटी के रीजनल इंस्टीट्यूट ऑफ एजुकेशन है वो कहाँ कहाँ पे है, वो टोटल पाँच जगह पे है, ठीक है। पाँच जगह पे। अब देखते हैं कौन से स्टेट में। अजमेर कहाँ पड़ता है, राजस्थान में पड़ता है। भोपाल कहाँ पड़ता है, एमपी में पड़ता है। भुवनेश्वर कहाँ है, भुवनेश्वर उड़ीसा, ठीक है। मैसूर कहाँ है, मैसूर कर्नाटक में है। शिलोंग कहाँ है, शिलोंग है मेघालय में, क्लियर। तो यहाँ पे मैंने उनके स्टेट भी बता दिए हैं और ये सिटीज़ हैं उनकी। अब programme advisory committee is the principal advisory body, यानी कि सलाहकार जो, जो बॉडी होती है इसकी एनसीईआरटी की, उसका नाम होता है प्रोग्राम एडवाइजरी कमेटी, ठीक है। अब एनसीईआरटी के चार मेन एम होते हैं। चार मेन एम कौन कौन से हैं? क्वालिटी ऑफ एजुकेशन, इसको मैंने ब्लैक पेन से लिखा था लेकिन दिख नहीं रहा है, इतना बस याद रखिएगा, quality, training, spread and solve education problem, ठीक है। तो ये टैग वर्ड से आप याद कर सकते हो कि क्वालिटी को इम्प्रूव करना, ट्रेनिंग प्रोग्राम करवाना, स्प्रेड the education, education को फैलाना और एजुकेशन प्रॉब्लम की जो एजुकेशन प्रॉब्लम है उनको सॉल्व करना। अब इनके फंक्शंस देख लेते हैं। यहाँ पे ट्रेनिंग, ट्रेनिंग करवाते हैं तो ट्रेनिंग में मतलब इसमें टीचर्स की भी ट्रेनिंग होती है और जो जितने भी शिक्षा से जुड़े हुए लोग होते हैं उनकी ट्रेनिंग करवाई जाती है। रिसर्च होती है कि कैसे हम चीज़ों को इम्प्रूव कर सकते हैं, डेवलपमेंट विकास किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे डेवलपमेंट किसका करती है, तो डेवलपमेंट करती है जितने भी सिलेबस, जो करिकुलम है, सिलेबस है ना, जितना भी मॉडर्नाइजेशन होता है, ठीक है, आईसीटी रिसोर्सेज आप कह सकते हो, इन सबको, इन सब का विकास करती है, शिक्षा के क्षेत्र में लाने का प्रयास करती है। ओरिएंटेशन, ओरिएंटेशन में आ जाएगा, इसको हिंदी में कहते हैं अभिमुखीकरण। तो ये क्या करता है कि जो विद्यालयी शिक्षा है या उससे जुड़े जो लोग हैं उनमें क्या जो नए विचार आते हैं, जो नई विचारधाराएँ आती हैं, ठीक है, जो सभी विषयों में जो नए विषयों में जो नए ज्ञान से अवगत कराने के लिए कई सारी ओरिएंटेशन प्रोग्राम स्टार्ट किए जाते हैं, जिससे जो टीचर हैं वो अवगत हो सकें। और स्टडीज़ Investigation and survey, different different survey किया जाता है, इन्वेस्टिगेशन किया जाता है कि शिक्षा के क्षेत्र में और कौन सी चीज़ों का बदलाव किया जा सकता है, इससे रिलेटेड भी। पॉलिसी इम्प्लीमेंटेशन यानी कि अगर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया कोई पॉलिसी बनाती है, हालांकि बनाने का, बनाने के लिए भी यही रिकमेंड करता है, ठीक है, एन सी ई आर टी रिकमेंड करता है, तो उसको इम्प्लीमेंट करने का, उसको देश भर में लागू करने का काम भी एन सी ई आर टी करता है। एडवाइस, सलाह करता है, सलाह किसको करेगा, ऑब्वियसली विद जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, केंद्र और राज्य सरकार दोनों को सलाह करने का इसका काम होता है। डिसेमिनेशन, डिसेमिनेशन का मतलब होता है प्रचार प्रसार, तो ये प्रचार प्रसार का भी काम करता है, वही शिक्षा का, शिक्षा को फैलाने का काम। इंटरनेशनल रोल क्या है? इंटरनेशनल रोल में ये जो इंस्टीट्यूट होते हैं लाइक यूनेस्को, यूनिसेफ, इनके साथ भी कोलैबोरेशन करता है और शिक्षा के क्षेत्र में काम करता है। तो ये इनके फंक्शन हो गए। अब हम पढ़ते हैं एस सी ई आर टी के बारे में। तो एस सी ई आर टी की, की फुल फॉर्म है state council of educational research and training. तो वहाँ नेशनल था, यहाँ स्टेट लगा दी, में कहेंगे राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद, ठीक है। तो इसमें ये कितना है, स्टेट में कितने हैं, थर्टी सिक्स लोकेशन पे है, इंक्लूडिंग सिक्किम, त्रिपुरा, केरला, गोवा, जम्मू कश्मीर। अब इन्हीं स्टेट्स के नाम क्यों लिखे मैंने, क्योंकि वहाँ पे दे रखा था बुक में, तो मुझे लगा ऐसा ना पूछना कि कहाँ पे है कहाँ नहीं है, तो इसीलिए मैंने इनको यहाँ लिख दिया। अब यहाँ पे इनके डिपार्टमेंट कौन कौन से हैं, एस सी ई आर टी के डिपार्टमेंट कौन से, एस सी ई आर टी आपको पता है ना कि स्टेट लेवल पे काम करता है, तो इसके डिपार्टमेंट है आपके इन सर्विस डिपार्टमेंट। अच्छा एक चीज़ और याद रखिएगा, ये जो ट्रेनिंग होती है ना, ये इन सर्विस भी होती है एंड प्री सर्विस भी होती है, ठीक है। तो जो आपकी क्या बोलते हैं, सर्विस से पहले भी और सर्विस के दौरान भी जो टीचर्स को ट्रेनिंग दी जाती है वो भी ये करवाता है। अब यहाँ डिपार्टमेंट हम मैं बता रही थी, एस सी ई आर टी के डिपार्टमेंट कौन कौन से, इन सर्विस, तो इन सर्विस मतलब सर्विस के दौरान जो दी जाती है, U E E universalisation elementary education, उसके लिए डिपार्टमेंट है एक। एलिमेंट्री टीचर के लिए जो प्रारंभिक शिक्षा में के जो टीचर होते हैं उनके लिए एक डिपार्टमेंट है। एजुकेशनल रिसर्च के लिए एक डिपार्टमेंट है, I T के लिए डिपार्टमेंट है, एग्जाम एंड एडमिशन सेल के लिए डिपार्टमेंट है, पब्लिकेशन के लिए डिपार्टमेंट है। तो ये सारे डिपार्टमेंट मैंने एकदम छोटे से जगह में लिख दिया, आप पढ़ना चाहें तो यहाँ से पढ़ सकते हैं, अदरवाइज़ आपको वैसे भी पता ही होगा कि इतने डिपार्टमेंट, क्योंकि अगर ये लोग रिसर्च करते हैं तो उससे होगा, एलिमेंट्री एजुकेशन से होगा, IT sector से होगा, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी सेक्टर से होगा, तो ये डिपार्टमेंट हो गया। अब रोल्स देखते हैं इनके, एस सी ई आर टी के रोल क्या है। तो ये एक अकेडमिक विंग की तरह काम करता है स्टेट एजुकेशन के लिए, यानी कि राज्य शिक्षा के लिए जो अकादमिक विंग की तरह काम करता है, मतलब उस पूरा अकेडमिक पूरा सेशन ये देखता है। एजेंट फॉर ऑफ चेंज, यानी कि बदलाव का एक एजेंट होता है in school education. Non formal अनौपचारिक जो शिक्षा होती है उसके लिए भी, और टीचर एजुकेशन के लिए, मतलब तीनों चीज़ें देख रहा है, स्कूल एजुकेशन भी देख रहा है, अनौपचारिक शिक्षा भी देख रहा है एंड टीचर एजुकेशन भी देख रहा है। Control and supervise working of DIET, DIET की को सुपरवाइज करता है, उसको भी उसका मैनेजमेंट कंट्रोल करता है। ट्रेनिंग स्कूल का मैनेजमेंट देखता है, जितने भी ट्रेनिंग स्कूल होते हैं उनका भी।
अच्छा, सेम काम जो एन सी ई आर टी वहाँ करता था, यही काम वो स्टेट लेवल पे S C, S C R T करता है, ठीक है। पैसे वैसे की व्यवस्था करना, रिसर्च करवाना, ट्रेनिंग देना, ठीक है। इंटरनेशनल जो जितने भी एन सी ई आर टी जो अगर कोई प्रोग्राम लाया है तो उसको लागू करवाने का भी काम ये स्टेट लेवल पे करेगा, ठीक है। तो ये सारे काम जो स्टेट लेवल पे ये कर लेता है। अब यहाँ पे मैं अगला पॉइंट बता रही थी कि submit proposal to state government for appointment and transfer of teacher and heads, head मतलब हेड मास्टर्स भी हो सकते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे ये अपना प्रपोजल देता है भैया स्टेट गवर्नमेंट को, राज्य सरकार को देता है कि आप ये अपॉइंटमेंट कर सकते हो इन टीचर का, इनका इनका ट्रांसफ़र कर सकते हो, इस तरीके से ये काम भी ये देखता है। और पैसे वैसे फंक्शंस को देख लेते हैं। तो फंक्शन में सबसे इंपॉर्टेंट फंक्शन ये याद रखिएगा, टी क्यू एम का फुल फॉर्म भी याद रखिएगा। दे रखा है कि टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट, यानी कि ये किस पे बेस्ड होता है, इसकी जो कॉन्सेप्ट है एस सी ई आर टी का जो कॉन्सेप्ट है वो टी क्यू एम पे बेस्ड होता है। टी क्यू एम है क्या, इसका मतलब होता है कि गुणवत्ता संबंधी, हिंदी में ऐसे बोलेंगे ना, गुणवत्ता ही तो क्वालिटी को बोलते हैं ना, गुणवत्ता संबंधी समस्याओं के मूल कारणों को दूर करने का प्रयत्न करती है। मतलब जो क्वालिटी रिलेटेड चीज़ें होती हैं उन पे काम करती है, ना सिर्फ रेमेडी करके नहीं निकलना है, क्वालिटी पे भी, टोटल क्वालिटी पे काम करना है एस सी ई आर टी को, ठीक है। तो ये यहाँ पे दे रखा था। और इसके अलावा कौन कौन सी चीज़ें हैं, curriculum revision and review of text book, text book की समीक्षा करना और करिकुलम जो पाठ्यचर्या है उसका रिवाइज करना कि कुछ चेंजेस होनी है तो, संशोधन होनी है तो। अब एम एल एल दे रखा है, तो एम एल एल का फुल फॉर्म होता है मिनिमम लेवल ऑफ लर्निंग, ठीक है। मिनिमम लेवल ऑफ लर्निंग यानी कि न्यूनतम अधिगम स्तर को ध्यान में रख करके ये चेंजेस किए जाएंगे। कंडक्ट वर्कशॉप, कार्यशालाओं का का कंडक्ट करवाना फॉर टीचर, जो जितने भी टीचर हैं उनके लिए। Pre and in service training, training again training देने का भी काम हो जाएगा। Implementation of scheme and project जो नेशनल लेवल पे आ रही है या जो स्टेट लेवल पे आ रही है उनको इम्प्लीमेंट करने का स्टेप बाय स्टेप ये काम करेगा। एंड गाइडेंस करेगा, गाइड करेगा डिफरेंट इंस्टीट्यूशन को कि ऐसे ऐसे करना है और ये चेंजेस लाने की ज़रूरत है, ठीक है। हम लोग सीमेट के बारे में, the state institute of educational management and training, Hindi में बोलेंगे राज्य शैक्षिक प्रबंधन एक प्रशिक्षण संस्थान। ये स्टेट लेवल पे एक ऑटोनोमस बॉडी होती है, ऑटोनोमस बॉडी मतलब स्वायत्त संस्था होती है। हेडेड बाय डायरेक्टर, इसके जो हेड होते हैं वो डायरेक्टर होते हैं। और जिसमें एक जन, इसमें भी एक महासभा होती है, जैसे एन सी ई आर टी में महासभा होती थी ना, यहाँ पे एक महासभा होती है जिसके चेयरमैन कौन होते हैं, उस राज्य के शिक्षा मंत्री होंगे। मतलब जो स्टेट के जो मिनिस्टर होते हैं ना, एजुकेशन मिनिस्टर, वो होते हैं। अगर क्योंकि ऑब्वियसली ये स्टेट लेवल पे तो हर स्टेट का अपना अपना होगा, तो स्टेट के जो शिक्षा मंत्री होते हैं वो होते हैं। इसमें भी एक कार्यकारी समिति होती है, यानी कि एग्जीक्यूटिव कमेटी होती है, जिसके चेयरमैन को प्रिंसिपल सेक्रेटरी बोला जाता है, यानी कि मुख्य सचिव बोला जाता है। और मुख्य सचिव उस एजुकेशन, मुख्य सचिव जो होते हैं एजुकेशन सेक्टर के, वो उसी स्टेट के होते हैं, मतलब उसी स्टेट के बनाए जाते हैं। ये एक विंग की तरह काम करता है N C E R T for S S A, S S A Sarva Shiksha Abhiyan के लिए एक, मतलब आप कह सकते हो कि एक हेल्प के रूप में ये काम करता है। मुख्य उद्देश्य इसका क्या है, मुख्य उद्देश्य है कि एजुकेशनल प्लानिंग एंड मैनेजमेंट के क्षेत्र में रिसर्च एंड ट्रेनिंग करना, ठीक है, कि शोध करना और ट्रेनिंग वगैरह देना कि जिससे जो एजुकेशन में बदलाव आए, आ सके। तब इसका मेन रोल कौन कौन सा है? मेन रोल है आपका एक्विशन ऑफ नॉलेज, यानी कि ज्ञानोपार्जन करना, कि ज्ञान का उपार्जन हो सके, ज्ञान ज़्यादा से ज़्यादा प्राप्त हो सके। डिसेमिनेशन ऑफ नॉलेज, यानी कि ज्ञान का प्रसार करना। Capacity to absorb knowledge and use it for development purpose, यानी कि अपने जो नॉलेज प्राप्त, नॉलेज को लेने की कैपेसिटी को बढ़ाना एंड इसका यूज़ करना विकास के लिए, ठीक है। Provide technical support for educational institute, जितने भी शिक्षा के संस्थान हैं उसको तकनीकी सुविधाओं से अवगत कराना या उनको देना। अब पढ़ते हैं हम लोग डाइट के बारे में। डाइट का फुल फॉर्म है district institution of education and training. ये आपका आता है डिस्ट्रिक्ट लेवल पे ऑब्वियसली। इसमें ये जो कॉन्सेप्ट था ना, ये मैंने इससे पहले वाली वीडियो में बताया था कि इसका जो कॉन्सेप्ट है वो N P E nineteen eighty six में आया था, ठीक है। 1986 में नवोदय भी आया था और ये डाइट भी आया था। तो N P E nineteen eighty six national policy of education nineteen eighty six में इसका कॉन्सेप्ट लाया गया था। इसमें सात ब्रांचेस होती हैं, सात एकेडमिक ब्रांचेस होती हैं। तो वो सातों एकेडमिक ब्रांचेस यहाँ लिखी हुई हैं शॉर्टकट में, and then full form. P S T E pre service, ठीक है। अब इसको ऐसे याद कर सकते हैं, pre service and in service वाला एक डिपार्टमेंट हो गया, वर्क एक्सपीरियंस वाला एक डिपार्टमेंट हो गया। सबसे इंपॉर्टेंट डिपार्टमेंट ये वाला याद रखिएगा, D R U. D R U का फुल फॉर्म है डिस्ट्रिक्ट रिसोर्स यूनिट, ठीक है, जिला संसाधन यूनिट। तो ये जो है आपकी, ये for adult and non formal education के लिए होती है। तो इसीलिए आपको याद रखना है कि ये डी आर यू किसके लिए होती है, तो ये आपकी जो प्रौढ़ शिक्षा होती है और जो अनौपचारिक शिक्षा होती है उसके लिए होती है। अब करिकुलम से रिलेटेड एक हो गया, एक एजुकेशनल टेक्नोलॉजी से रिलेटेड हो गया, एक प्लानिंग से रिलेटेड हो गया। तो अभी मैं, मुझे तो सारे याद हो गए हैं, अभी फिर से एक बार रिवाइज करते हैं। एक हो गया प्री वाला, एक हो गया इन वाला, एक तो डी आर यू याद ही रखना है, वर्क एजुकेशन वाला हो गया, एक करिकुलम हो गया, एक टेक्नोलॉजी वाला हो गया, एक प्लानिंग वाला हो गया। क्लियर? तो सातों ये यहाँ पे सात उसके डिपार्टमेंट या ब्रांचेस होती हैं। एजेंसी या डिस्ट्रिक्ट लेवल, ये डिस्ट्रिक्ट लेवल पे एक एजेंसी की तरह काम करती है। किस लिए काम करती है? Planning, implementation and monitoring education activities. जितनी भी शिक्षा से संबंधित क्रियाकलाप हैं उनकी प्लानिंग करना, उनको लागू करवाना, उनको मॉनिटर करना कि वो ढंग से काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, ठीक है। अब बी आर सी हम पढ़ते हैं। बी आर सी का फुल फॉर्म होता है ब्लॉक रिसोर्स सेंटर। अब ये ब्लॉक लेवल पे होता है, ठीक है। अब ये लेकिन कनेक्टेड है सब आपस में कि अगर डिस्ट्रिक्ट लेवल पे कोई योजना आई है, ऑब्वियसली नेशनल लेवल पे आई है, then वो स्टेट लेवल पे लागू होगी, then district level पे, then block level पे, तो ये आपस में इंटरकनेक्टेड होते हैं। बीआरसी में होता क्या है, एक बीआरसी में सौ गाँवों का समूह होता है। तो अब यहाँ से एक क्वेश्चन तो यही क्लियर हो गया कि one BRC is equal to hundred group of villages. इसके हेड को क्या बोलते हैं, बीआरसी के हेड को बीईओ बोलते हैं, जो कि ब्लॉक एजुकेशन ऑफिसर। अब यहाँ पे इसका रोल क्या है, इसका रोल होता है कि प्राथमिक स्कूल को स्थान देना, कि प्राथमिक स्कूल के लिए स्थान ढूंढना। अब यहाँ पे मैं एक क्वेश्चन पूछ रही हूँ जो कि प्रीवियस वीडियो से रिलेटेड है कि आर जो आर टी है उसमें ये बताया गया था कि कितने प्राइमरी एजुके जो प्राइमरी स्कूल हैं वो कितने किलोमीटर की दूरी पे होने चाहिए और जो अपर प्राइमरी स्कूल हैं वो कितने किलोमीटर की दूरी पे स्थापना की जानी चाहिए। ठीक है, ये बात उसने बताई थी, कुछ किलोमीटर में आंसर है वो कमेंट कर दीजिएगा। प्राथमिक स्कूल को स्थान देना, बिल्डिंग की मरम्मत करना, ठीक है, और M D M mid day meal uniform provide कराना, स्कूल फंक्शंस, स्कूल में जो फंक्शंस होते हैं एनुअल फंक्शन वगैरह जो होते हैं उनको मैनेजमेंट करना, school visit time to time visit करना, स्कूल में कि ढंग से चीज़ें चल रही हैं नहीं चल रही हैं, ये सारे मतलब कुछ रोल हो गए इनके। U N S H G, N G O non government organisation को बोलते हैं, S H G self help group, इसको स्वयं सेवक संस्था बोलते हैं I think, ठीक है, समूह बोलते हैं। तो ये तो इनके साथ भी समन्वय स्थापित करना इसका रोल होता है। टाइम टू टाइम रिव्यू करना, रिव्यू मीटिंग यानी कि समीक्षा मीटिंग बैठाना टाइमली, ठीक है, जिसमें अधिकारियों के साथ ये लोग बैठक करेंगे कि हाँ क्या कैसे चीज़ें क्या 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 चीज़ें इंप्रूव करने की ज़रूरत है, मॉनिटर करना स्कूल को, इन सबको ये देखने का काम करते हैं। अब पढ़ते हैं C R C. C R C cluster resource centre, संकुल संसाधन केंद्र। ये क्या है? ये ग्रुप ऑफ आठ से दस स्कूल है। ये क्लस्टर में क्या आता है? आठ से दस स्कूल आते हैं। अब ये देखिए क्लस्टर बहुत अच्छा मतलब कॉन्सेप्ट है यहाँ पे कि आपस में जो आठ से दस स्कूल है ना, ये अपने रिसोर्सेज, अपने मटीरियल, अपने टीचिंग एड्स को शेयर करेंगे, एक्सचेंज करेंगे, ठीक है। अब टीचर भी इसमें क्या होता है, अगर सी आर सी की बैठक होती है उसमें टीचर भी आते हैं, तो अब टीचर आते हैं उनकी भी वर्कशॉप लगती है, तो इससे होगा क्या कि टीचर अपने आइडियाज़ और अपने एक्सपीरियंस शेयर करेंगे, तो इस तरीके से क्वालिटी एजुकेशन की क्वालिटी को इम्प्रूव किया जा सकेगा। ये सी आर सी जो है, सी आर सी ये ये समझने वाला पॉइंट है, बहुत अच्छा इंपॉर्टेंट भी है कि इसमें क्या होता है, जैसे मान लीजिए वो आठ से दस स्कूल है, उसमें कोई एक स्कूल के हेडमास्टर को इसका हेड बना दिया जाता है। अब जो हेडमास्टर ऑफ सेड स्कूल, मतलब उक्त स्कूल के एक हेडमास्टर को इसका हेड बनाया जाता है। अब इसके हेड को पीईओ भी बोलते हैं, सीईओ भी बोलते हैं। पीईओ बोलते हैं रूरल लेवल पे, सीईओ बोलते हैं अर्बन लेवल पे, ठीक है। पीईओ का फुल फॉर्म हुआ पंचायत एजुकेशन ऑफिसर और सीईओ का फुल फॉर्म हुआ क्लस्टर एजुकेशन ऑफिसर। मतलब दोनों है एक ही व्यक्ति, लेकिन अगर रूरल में है तो उसको पीईओ बोला जाएगा और अगर अर्बन में है, मतलब अगर गाँव वाली जगह पे है तो ये, और अर्बन मतलब शहर वाली जगह पे ये बोला जाएगा। इनका रोल क्या होता है? इनका रोल होता है distribution of of furniture, furniture का डिस्ट्रीब्यूशन करना, स्टेशनरी जितना भी लिखा लिखाई पढ़ाई वाले सामान होता है उसको डिस्ट्रीब्यूट करना, सैलरी का डिस्ट्रीब्यूशन करना, इनिशिएट ट्रांसफ़र ऑफ टीचर। देखिए टीचर का जो ट्रांसफ़र होगा उसकी शुरुआत यहीं से होती है क्लस्टर लेवल पे, और फिर then B R C then ऊपर जा कर के ट्रांसफ़र होता है। स्कूल का निरीक्षण करना timely, workshop for the teacher, teacher के लिए वर्कशॉप कार्यशालाओं का को टाइमली लाना ताकि टीचर को भी ट्रेन किया जा सके। स्कूल फाइनेंस का मैनेजमेंट और डिस्ट्रीब्यूशन करना, स्कूल के लिए जितने भी पैसे वैसे की ज़रूरत है उसका भी मैनेजमेंट और डिस्ट्रीब्यूशन देखना, ठीक है। तो यहाँ पे आपका ये, ये यूनिट क्लियर होती है, ख़त्म होती है। और ये यूनिट I think आप इंपॉर्टेंट है, आप सुनेंगे ना इससे क्या होगा कि हफ्ते में एक दो बार सुन लेंगे तो आपको ऐसे याद हो जाएंगे, आपको याद कर मतलब रटने की कोई ज़रूरत नहीं रहेगी, ठीक है। फिर उसके बाद हम लोग प्रीवियस ईयर करेंगे तो कॉन्सेप्ट और क्लियर हो जाएंगे। So thank you for watching my video, और शेयर कर दीजिएगा, अच्छी लगेगी वीडियो कमेंट कर दीजिएगा। जो जो क्वेश्चन मैं पूछती हूँ उसका आंसर क्या करें, इससे होगा क्या, जब आप सर्च करते हो ना तो सर्च करने से आप वो चीज़ें ज़्यादा माइंड में रह जाती हैं जो आपने खुद से प्रयास किया होता है। तो बस इतना ही, thank you.